Hello guys, welcome back to my YouTube channel Najiya dress designer. तो फ्रेंड्स, आज आप लोग के साथ बहुत ही आसान तरीके से सिंपल कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करने वाली हूँ। इसको लेस के साथ हम बनाए हुए हैं और ये सिर्फ दो मीटर फैब्रिक से बना है। तो आप सिंपल कुर्ती को कैसे designer बना सकते हैं। और देखिए यहाँ पे नेक पे भी इस तरह से डिज़ाइन बनाए हुए हैं। तो बिना वीडियो के स्किप किए वीडियो को आप पूरा देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो चलिए फ्रेंड, अब हम इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो ये मेरा फैब्रिक दो मीटर है जो कि हम आपको आगे पहले ही बता चुके हैं। और इसके साथ मैं यूज करने वाली हूँ, ये देखिए लेस, ये दो, ये दावन पे और स्लीव पे भी रहेगा। और ये एक तरह का ये लेस है, देखिए ऐसे ये पतला है। तो ये दोनों लेस आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा, या फिर आप चाहें तो अपने पसंद का कोई भी लेस यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए इसको हम इस देखिए एक फ्लावर नीचे के साइड में जा रहा है और एक फ्लावर्स ऊपर के साइड में जा रहा है। तो इस तरीके से हम कुर्ती को कट नहीं करेंगे क्योंकि मेरा फ्लावर एक पार्ट में वो सीधा जाएगा और एक पार्ट में उल्टा जाएगा फ्रेंड। तो इसलिए जितना भी फैब्रिक है उसको हम टू फोल्ड में करते हुए बीच में से कट करके अलग कर लेंगे दो पार्ट को, ऐसे देखिए। उसके बाद आप चाहे तो दोनों पार्ट को एक साथ भी कट कर सकते हैं या फिर सिंगल कट कर सकते हैं। तो देखिए पहले हम फ्रंट पार्ट कट करेंगे। तो इस तरीके से एक फैब्रिक ले लिए, अब इसको टू फोल्ड में रख लेंगे। और जितना भी आपका चेस्ट हिप का साइज हो फ्रेंड, तो आप उसमें दो या तीन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कपड़े को फोल्ड कर लीजिए। उसके बाद उसको कट कर लीजिए। तो देखिए इस तरह से हम कट कर लिए टू फोल्ड रखते हुए। अब हम ऊपर में एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे, जिससे मेरा ऊपर में जो भी तिरछा कपड़ा होगा वो ऊपर के साइड में निकल जाएगा। उसके बाद जितना भी आपका शोल्डर हो फ्रेंड, तो आप शोल्डर का हाफ ले लीजिए। तो हम यहाँ पे साढ़े छः इंच पे निशान लगा रहे हैं और इसकी आर्मोल ले रहे हैं हम सात इंच। अब दोनों निशान को हम इस तरह से आपस में मिला लेंगे, ये देखिए ऐसे, और इधर से भी एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब चेस्ट जितना भी आपका हो उसका आप चौथा भाग यहाँ पे लगा लीजिए। तो हम अपने हिसाब से लगा रहे हैं, आप अपना हिसाब से लगा लीजिएगा जितना भी आपका साइज हो।
उसके बाद हम शोल्डर के पास से इस तरह से निशान लगाएंगे साढ़े तेरह इंच पे और एक निशान लगाएंगे फ्रेंड यहाँ से देखिए ऐसे बीस इंच पे। अब दोनों निशान को इसको भी हम सीधा कर लेंगे और जो हिप के पास है इसको भी हम सीधा कर लेंगे इस तरह से देखिए। और जो चेस्ट के पास लगाए थे वो हम नीचे हिप के पास भी लगा लेंगे। अगर आपका हिप का साइज़ ज़्यादा है चेस्ट से तो आप वहाँ पे हाफ इंच बढ़ा लीजिए। अब देखिए इस तरह से हमें लाइन ड्रॉ कर लेंगे फिटिंग का और सिलाई मार्जिन लेते हुए इसको भी हम इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। देखिए ऐसे। अब हम उसके बाद आर्मोल की इस तरह से शेप दे देंगे। तो ये मेरा फ्रंट पार्ट है फ्रेंड, और हाफ इंच कंधे को डाउन कर लेंगे। अब हम इसकी लेंथ लेंगे। तो देखिए इसकी टोटल लेंथ है चालीस इंच है। इसमें ये हाफ इंच ये कट हो जाएगा क्योंकि ये नीचे में तिरछा है, तो इसको हम कट कर लेंगे और इसको भी हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। नीचे में हम लेस लगाएंगे, तब जब लेस लगाएंगे तो इसका लेंथ और भी बढ़ जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम इसको निशान लगा लिए। अब हम इसी निशान पे इसको कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड कुछ इस तरह से ही मेरा फ्रंट पार्ट कट हो गया। ये देखिए हम लिख देते हैं आपको अच्छे से समझ में, ये मेरा फ्रंट पार्ट हो गया। अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो जो कपड़ा है उसको हम टू फोल्ड में बिछा लेंगे फ्रेंड, और उसी के ऊपर हम फ्रंट वाले पार्ट को रखते हुए उसको भी कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से अच्छे से सेट करके रखेंगे एक बराबर में। ये देखिए अब हम इसी निशान पे इसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड मेरा बैक और फ्रंट पार्ट दोनों कट हो गया। अब हम यहाँ पे नॉचेस लगा लेंगे इस तरह से, ये देखिए। और फ्रंट वाले शोल्डर को इस तरह से हम डीप कर लेंगे और देखिए ऐसे। तो ये मेरा कंप्लीट हो गया। अब हम इसमें नेक कट करेंगे। ये मेरा बैक पार्ट है। तो बैक पार्ट में जो भी आपको नेक चाहिए फ्रेंड, डीप या शॉर्ट अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटा ही बना रही हूँ। तो इसकी लेंथ मैं पाँच इंच ली हूँ और इसकी चौड़ाई है जो मैं दो इंच ली हूँ। अब देखिए इसको हम कट कर लेंगे इस तरह से। तो ये मेरा कट हो गया फ्रेंड। और फ्रंट पार्ट में हम बाद में कट करेंगे। उसके बाद हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए ये जो साइड से फैब्रिक बचा हुआ है तो इसको हम इस तरह से टू फोल्ड में रखते हुए फोर फोल्ड फोर फोल्ड कर लिए इस तरह से। ये देखिए तो यहाँ पे ज्वाइंट आएगा फ्रेंड, इसमें हम ज्वाइंट लगाएंगे। तो जैसे हम नॉर्मल स्लीव की कटिंग करते हैं वैसे ही हम इसको भी कट कर लेंगे।
तो लेंथ आपको जितना भी स्लीव के चाहिए आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं फ्रेंड तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरा हर आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सही टाइम पे पहुँचे, ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। मैं सिलाई से जुड़ी कोई ना कोई वीडियो हर रोज़ अपलोड करती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, मेरा स्लीव कट हो गया। अब हम इसमें ज्वाइन लगाएंगे तो इसको टू फोल्ड में करते हुए, क्योंकि दो ही, दो ही फोल्ड में मेरा स्लीव ये होगा, ज्वाइंट आएगा। तो देखिए इस तरह से हम डबल फोल्ड करके इस तरह से रख लेंगे और इसके ऊपर ऐसे इसको चढ़ा के रखेंगे। एक इंच या फिर हाफ इंच सिलाई में ऐड करते हुए उसको उस तरह उतना निकाल लेंगे कपड़े को चढ़ाकर और इस पर कट कर लेंगे। और देखिए इस तरह से बीच में भी कट कर देंगे ताकि ये देखिए दो हो गया और इसमें ये जॉइंट हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसकी स्टिचिंग करते हैं फ्रेंड। तो इसके लिए हम पहले नेक की पट्टी काट लेते हैं, गला की पट्टी। तो फ्रंट वाला पहले कट करेंगे। तो ये देखिए इसको हम सीधा कर देंगे और ये फैब्रिक जो इतना ही बचा हुआ है जिससे हम गला की पट्टी बनाएंगे। तो दो इंच इसकी लंबाई लेंगे, चौड़ाई, और इसकी लंबाई लेंगे फ्रेंड साढ़े चार इंच, ये देखिए। और इसको हम एक बॉक्स बना लेंगे और इस तरह से शेप दे देंगे। देखिए अब हम इस तरह से शेप देंगे, देखिए ये, और इसको इस तरह से नीचे में ले आकर इसे ऐसे कर लेंगे। तो इसकी लंबाई आप देख लीजिए साढ़े तीन इंच है और नीचे की जो चौड़ाई है ये डेढ़ इंच है। तो आप चाहे तो इसको फ्यूजिंग पेपर पे भी बना सकते हैं। मैं बिना बकरम से ये बना रही हूँ नेक फ्रेंड। तो देखिए अब हम इसी के शेप में इसको कट कर लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से नेक बनेगा ऐसे। अब हम बैक पार्ट को भी कट कर लेते हैं। बैक पार्ट में जो नेक हम कट किए हैं तो इस तरह से टू फोल्ड में रखते हुए हम बैक वाले पार्ट को इस तरह से रख लेंगे, देखिए ऐसे, और इसी के शेप में हम इसको कट करेंगे ऐसे। और एक इंच लेते हुए कपड़े को हम इस तरह से इसी राउंड में कट कर लेंगे। ये देखिए तो ये मेरा कट हो गया। अब हम फ्रंट पार्ट पे इस तरह से निशान लगा लेंगे इस तरह से रखते हुए। अब हम इसको भी कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे कट हो गया। अब हम चलिए इसकी स्टिचिंग करते हैं। तो इसको हम इस तरह से खोल के रख लेंगे, ये देखिए ऐसे।
और इसको हम किनारे में फोल्ड कर लेंगे, हाफ इंच दबाते हुए पूरे में फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इसको हम यहाँ पे इस तरह से रख लेंगे फ्रेंड, ऐसे अच्छे से मिला के, और हाफ इंच दबाव लेते हुए हम गला बना लेंगे और छोटे छोटे कट लगाने के बाद इसको अंदर के साइड में टर्न कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम कर लिए और इसके ऊपर हम लेस लगाए हैं, नीचे के साइड में ये तुरपाई हो जाएगा और जो ऊपर के साइड में था यहाँ पे हम मोती को लगा लिए हैं, जिसको इसको और भी अच्छा बनाने के लिए। अब एक सीधा मार्क किए हैं देखिए बीच में, उसके बाद उस जो जो बीच सेंटर है उसके बाद हम निशान लगाएंगे पाँच इंच पे। ये देखिए, तो बीच सेंटर से हम निशान लगा लेंगे पाँच पाँच इंच तक पूरे नीचे से ऊपर तक। अब हम सारे निशान को आपस में इस तरह से मिला लेंगे। ये देखिए, तो ऊपर तक इसी निशान को हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद हम इस साइड भी बीच सेंटर से बीच सेंटर के पास जो निशान लगाए हैं उसी के पास से हम नाप लेंगे पाँच इंच। ये देखिए, इधर भी पाँच पाँच इंच का निशान ले लेंगे। उसके बाद इसको भी हम सीधा कर लेंगे ऐसे। तो यहाँ पे हम ये वाले लेस को लगाने वाले हैं इस तरह से। ये देखिए, आप चाहे तो अपने पसंद का कोई भी लेस यूज कर सकते हैं फ्रेंड। हम इस साइड भी इस तरह से लेस को लगा लेंगे ऐसे रखते हुए। तो इसको हम लगा के दिखाते हैं फ्रेंड। तो ये देखिए फ्रेंड, इसमें लेस लगा के हम रेडी कर लिए हैं। अब ये जो लेस है इसको हम नीचे की साइड में इस तरह से लगाएंगे ऐसे। उसके बाद ये पतला वाला जो लेस है इसको हम इसके ऊपर दो राउंड में लगाएंगे ऐसे। देखिए इस तरह से लगाएंगे। तो चलिए हम इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं फ्रेंड। उसके बाद हम इसके ऊपर देखिए ऐसे ही हम बैक पार्ट को भी बना के रेडी कर लिए हैं। इसको इसके ऊपर इस तरह से रख लेंगे और शोल्डर की सिलाई कर लेंगे। तो डबल सिलाई के साथ शोल्डर को हम अटैच कर लेंगे फ्रेंड। उसके बाद हम बडी की फिटिंग करेंगे यहाँ से यहाँ तक और फिर यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद हम दामन को भी ऐसे डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे और इधर का भी कर लेंगे और बैक पार्ट में भी हम लेस को लगाएंगे। तो सिर्फ हम चौड़ा वाला लेस लगाएंगे, पतला वाला लेस बैक में नहीं लगाएंगे फ्रेंड। इसी तरह से देखिए हम स्लीव भी रेडी कर लिए हैं। इस तरह से लेस लगा के देखिए ऐसे, जैसे कि हम दामन में आपको पता है सेम हम वैसे ही इसमें भी लगाए हैं। इस तरह से हम स्लीव कुर्ती में लगा लेंगे, ये देखिए, और इसको भी इस तरह से। तो इसको हम रेडी करके दिखाते हैं फ्रेंड। तो देखिए इसका पूरा फाइनल लुक कुछ इस तरह से है, कुर्ती बन के रेडी है। आपको ये कुर्ती कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा फ्रेंड तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।